असल में कोरोना बस्तियों में और गाँव में पहुँच चुका है। तो आज ही अखबार में पढ़ रहा था कि बजाज ऑटो में 300 औरंगाबाद की फैक्ट्री में 300 कामगार 300 मजदूर कोरोना से के
तो उनकी बातों के उनके विश्लेषण को चाहता है।
के पॉजिटिव पाए गए हैं। तो अब ये तो होना ही है क्योंकि वैसे कहा जा रहा है ऑफिशियली कि छह लाख कोरोना केसेस हो चुके हैं, लेकिन बहुत सारे एक्सपर्ट्स का अंदाज है कि ये काफ़ी कम करके आंकड़ा बताया जा रहा है और आंकड़ा इससे 20 गुना ज़्यादा भी हो सकता है। 20 गुना ज़्यादा का मतलब ये हुआ कि लगभग एक करोड़ लोग, तो वो यदि उतना न भी माने तो भी 20-30 लाख लोग तो कोरोना से प्रभावित होंगे, इतना तो मानकर ही चलिए। उतने ज़्यादा संख्या में केसेस इसलिए पता नहीं चल रहे क्योंकि टेस्टिंग नहीं हो रही है, क्योंकि इनकी टेस्टिंग की जो मात्रा है वो दुनिया में बहुत सारे देशों से बहुत कम है। ज़्यादातर देश छः से आठ हज़ार टेस्ट कर रहे हैं प्रति लाख आबादी, भारत मुश्किल से तीन सौ, साढ़े तीन सौ कर रहा है। तो ये तो उतनी टेस्टिंग ही नहीं कर रहे, तो इनका फॉर्मूला बहुत कम है कि पता ही नहीं चलेगा लोगों का कि कौन बीमार है कौन नहीं, तो कहने को हो जाएगा कि उतनी बीमारी है नहीं। मरने वालों की संख्या भी जितना ये बता रहे हैं उससे काफी ज्यादा है। डॉक्टर्स बताते हैं कि उनको कहा जा रहा है कि यदि मरीज कोरोना से मर गया तो आप उसको बता दीजिए कि वो हार्ट अटैक से मरा है, डायबिटीज से मरा है, जबकि असल में वो मरा है कोरोना से। कोमॉर्बिडिटी कोमॉर्बिडिटी जिसको बोलते हैं, यानी आपको और कोई बीमारी है उससे कोरोना से मौत की संभावना बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। लेकिन यदि कोरोना नहीं होता तो फिर वो आदमी डायबिटीज के बावजूद भी और दस साल जिंदा रहता। तो यदि लोग इन कारणों से मर जा रहे हैं तो वो कोरोना की ही डेथ है, लेकिन हॉस्पिटल्स वो आंकड़े कम करके बता रहे हैं। तो उसके चलते एक्चुअल फिगर तो बहुत ज़्यादा है। तो ये कहना कि और मतलब इस तरह से देखा जाए ना कि जिस समय 24 मार्च को इन्होंने लॉकडाउन घोषित किया था, उस समय भारत में ऑफिशियली 600 केसेस थे। 10 सप्ताह बाद 1 जून को जब इन्होंने लॉकडाउन खोलने की बात शुरू की, अनलॉक वन जिसको ये कहते हैं, उस समय भारत में लगभग ढाई लाख केसेस थे।
लॉकडाउन कोई इलाज नहीं है। लॉकडाउन तो आपको बीमारी को फैलने में धीमा कर देता है। उतनी तेज़ी से बीमारी नहीं फैलती क्योंकि लोग, लोगों का घर से बाहर निकलना कम हो जाता है। तो लॉकडाउन आपको एक मौका देता है कि बीमारी को आप कंट्रोल कर लो, यानी आप तेज़ी से कदम उठाइए ताकि आप बीमारी पर काबू पा सकें। बीमारी पर काबू पाने के लिए जो करना था इन्होंने किया ही नहीं, क्योंकि लॉकडाउन बिना प्लानिंग के लागू कर दिया। ढाई महीने दस सप्ताह कुछ किया नहीं, और फिर जब लॉकडाउन घोष उठाने की बात कर रहे हैं तो इसका मतलब है कि बीमारी और तेज़ी से फैलेगी। तो महीने भर के अंदर अब केसेस छह लाख पार कर चुके हैं। तो तय है कि लॉकडाउन पूरी तरह से असफल था और अर्थव्यवस्था भयंकर संकट में पहुँच गई, तो इन लोगों ने तय किया कि लॉकडाउन खोल दिया जाए, जितने मरेंगे मरेंगे, जो होगा होगा। तो सरकार का कुल एटीट्यूड अब यही हो गया है, केंद्र सरकार का, कि बीमारी को फैलने दिया जाए, खाली जो बीमार पड़ते हैं, ज़्यादा बीमार पड़ते हैं, जो सीमित स्वास्थ्य सुविधाएँ हैं उसमें जितना लोगों का इलाज होगा होगा। एक प्राइवेट हॉस्पिटल्स का नेटवर्क है जिसमें ज़्यादा सुविधाएँ हैं, तो अमीर लोग, मध्यम वर्ग लोग कम मरेंगे, गरीब आदमी बच गया तो बच गया, मर गया तो मर गया। तो बेसिक अब इतना ही है कि इकोनॉमी को वापस खड़ा करने की कोशिश की जाए। मतलब ये हुआ कि जो कारखानेदार हैं, कंपनियाँ हैं, कॉरपोरेशंस हैं, उनका नफा वापस चालू होना शुरू हो जाए। वो तो अपनी कंपनियों में जाएँगे नहीं, सारे मालिक अपने घरों पर रहेंगे, उनके मैनेजर्स और उनके कामगार कारखाने संभालेंगे, जितने मरेंगे मरेंगे, बाकी कारखाना लेकिन चलता रहेगा। तो ये अब कुल मिलाकर पूरा एटीट्यूड हो गया है कि इन्होंने लगभग ये तय कर लिया है कि देखा जाएगा क्या होता है, और सिर्फ हवाबाजी हो रही है, बड़े-बड़े नारे दिए जा रहे हैं, कहा जा रहा है कि अब तो ये भी कहना ये लोग कम कर रहे हैं कि हमारे दुनिया में और देशों की तुलना में कम है, क्योंकि अब ये तीसरे नंबर पर पहुँच गए हैं दुनिया में नंबर ऑफ केसेस में। तो इसीलिए आजकल प्रधानमंत्री अपने भाषणों में कोरोना वायरस के बारे में बात ही करना बंद कर दिया। तो जरा इस पे बात करते हैं कि क्या ये लोग इस बीमारी को टैकल कर सकते थे क्या? इस ये जो हालत में हम पहुँचे हैं, इस हालत से बचा जा सकता था?
आप यदि ध्यान देंगी तो ज्यादातर अखबारों में यूरोप के देशों के केसेस आ रहे हैं जहाँ पर की भी लॉकडाउन उठाया जा रहा है और केसेस फैलते चले जा रहे हैं। और ऐसे में यूरोप के केसेस और अमेरिका के विशेष तौर पर इसलिए बात की जा रही है कि देखिए वहाँ पर भी लोग मर रहे हैं, हमारे यहाँ भी मर रहे हैं, हमारे यहाँ मरने वालों की संख्या उनकी तुलना में थोड़ी कम है, तो यानी इससे आप संतोष कर लीजिए। लेकिन जिन देशों ने इस बीमारी से सफलतापूर्वक संघर्ष किया है और इस बीमारी को सफलतापूर्वक कंट्रोल किया है, उन देशों की चर्चा हो ही नहीं रही। वो देश मतलब जैसे उदाहरण के लिए क्यूबा है, निकारागुआ है, वेनेजुएला है, इन सारे देशों ने इस बीमारी से बहुत ही सफलतापूर्वक इस बीमारी से संघर्ष किया है। अपनी इकोनॉमीज को अब जब वो ओपन कर रहे हैं एक सीमित मात्रा में, तो वहाँ पे कोई डर नहीं है कि बहुत लोग मरेंगे। आज दुनिया में जो पाँच लाख से ज्यादा लोग कोरोना वायरस से मरे हैं, यदि डेथ रेट दुनिया में क्यूबा, वेनेजुएला, निकारागुआ के रेट पर होता तो आज मुश्किल से तीस चालीस हजार लोग मरे होते। यदि हम प्रति लाख पॉपुलेशन के हिसाब से एक्स्ट्रापोलेट करें कि क्यूबा में इतने लोग मरे हैं तो दुनिया में कितने मरे होते, उन तीनों देशों का एवरेज निकाल लें तो समझ में आएगा कि पाँच लाख के बदले मुश्किल से चालीस एक हजार लोग मरे होते, यानी बीमारी पूरी तरह से कंट्रोल में होती। ये सारे लोग मरे ही इस, इसीलिए हैं क्योंकि यूरोप के देश, अमेरिका और भारत मूलतः एक ही किस्म की व्यवस्थाएँ हैं, यानी मूलतः पूंजीवादी व्यवस्थाएँ हैं जो कि कंपनियों की चिंता ज्यादा करती हैं, कंपनियों के नफे की चिंता ज्यादा करती हैं, लोगों पर खर्चा कम से कम करना चाहते हैं और इसके चलते इन सारे देशों ने भारत समेत पहले तो बीमारी के बारे में जब खबरें आनी शुरू हुई तो कदम उठाने के बदले लॉकडाउन डीले किया, मैक्सिमम पॉसिबल डीले किया। भारत में तो पूरा मजाक ही था, ट्रंप को होस्ट किया जा रहा था, दिल्ली में दंगे करवाए जा रहे थे वगैरह वगैरह। तो और फिर अचानक 24 मार्च को लॉकडाउन घोषित कर दिया। मैं जिन देशों की बात कर रहा हूँ जिन्होंने सफलतापूर्वक बीमारी से संघर्ष किया, उन्होंने जैसे ही खबरें आनी शुरू हुई और जैसे ही WHO ने वार्निंग्स देनी शुरू की, उन लोगों ने बाहर से आने वाले यात्रियों पर रोक लगा दी, उनकी टेस्टिंग शुरू की, अपने देश में टेस्टिंग बड़े पैमाने पर बढ़ाई।
क्वारंटाइन वगैरह की सुविधाएँ, यानी उन्होंने फरवरी से ही कदम उठाने शुरू कर दिए कि बीमारी को फैलने से कैसे रोका जाए। हमने ऐसा कुछ भी नहीं किया और अचानक 24 मार्च को बिना किसी तैयारी के लॉकडाउन घोषित कर दिया। जैसे कि यूरोप के देशों ने किया, उन्होंने भी ठीक इसी तरह से किया। अच्छा चलिए, लॉकडाउन लेट घोषित किया तो फिर क्या करना चाहिए था? दो महत्वपूर्ण कदम थे। लॉकडाउन यदि घोषित करना है तो इसका मतलब दो कदम उठाने होंगे। पहले फैलती है तो आपके पास डॉक्टर्स, स्वास्थ्य सुविधाएँ होनी चाहिए ताकि आप लोगों का इलाज कर सकें। भारत की स्वास्थ्य सुविधाएँ वैसे ही बहुत खराब। भारत दुनिया में बीमारियों की राजधानी कहा जाता है। यहाँ पर जिन बीमारियों का इलाज हो सकता है, मलेरिया और टीबी, उस बीमारी से लाखों लोग हर साल मरते हैं। स्वास्थ्य सुविधाओं की हालत इतनी खराब है कि इनका जो ग्रामीण स्वास्थ्य नेटवर्क है, जिसमें प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स होते हैं, उसके ऊपर कम्युनिटी हेल्थ सेंटर होते हैं, सीएचसी जिनको बोलते हैं, सीएचसी का सरकारी आंकड़ा ये है कि जितने डॉक्टर्स होने चाहिए उसमें से सिर्फ 20 परसेंट डॉक्टर्स हैं, 80 परसेंट डॉक्टर्स हैं ही नहीं। इसलिए ज्यादातर सीएचसी यानी कम्युनिटी हेल्थ सेंटर में, जो ग्रामीण स्वास्थ्य सेवाओं का सबसे ऊपर का हॉस्पिटल है, उसमें ज्यादातर सीएचसी में ऑपरेशन थिएटर्स बंद पड़े हुए हैं क्योंकि डॉक्टर ही नहीं है। अच्छा, जो शहरों की बात है उसमें आप मालूम ही है सारे लोगों की कि अस्पतालों की, दिल्ली जहाँ पर की सबसे अच्छे देश के सरकारी अस्पताल हैं, उसका हाल यदि सारी खबरों में आ रहा है कि बेहाल है, तो बाकी देश में क्या होगा अंदाज लगा सकते हैं। कुछ समय पहले बिहार में जब बच्चे मर रहे थे एंसेफेलिटिस से, तो एक छोटा सा वीडियो हमने लोगों को दिखाया बिहार के सबसे वो मुजफ्फरपुर का जो मुख्य अस्पताल था उसकी हालत का कि पलंग, वो पेशाब और टट्टी बह रही है, उसी में नीचे लोग लेटे हुए हैं। तीन फ्लोर का हॉस्पिटल में एक डॉक्टर था बस। तो जहाँ पर अस्पतालों की हालत खराब हो, इक्विपमेंट ना हो, उतने हॉस्प-, उतने डॉक्टर्स ना हो, इन सबका कारण मूलतः देश की स्वास्थ्य सुविधाओं के इतने खराब होने का कारण यह है कि भारत में स्वास्थ्य सेवाओं पे खर्च बहुत ही कम है। दुनिया के ज्यादातर देशों से भारत सरकार स्वास्थ्य सुविधाओं पे कम खर्च करती है। हम मुश्किल से अपने जीडीपी का डेढ़ प्रतिशत खर्च करते हैं, केंद्र और राज्य सरकारें मिलाकर, यानी पूरे देश पर जो जितना स्वास्थ्य का पे खर्चा होता है, सरकारी खर्चा, वो जीडीपी का डेढ़ प्रतिशत है। यूरोप के देश पांच से आठ प्रतिशत खर्चा करते हैं।
ज़्यादातर जिनको विकासशील देश बोलते हैं वो अपने जीडीपी का थ्री टू फाइव परसेंट खर्चा करते हैं, हम डेढ़ प्रतिशत खर्च करते हैं। अच्छा, भारत की आबादी ज़्यादा है और गरीब देश है, तो ये जो कंपैरिजन है कि यूरोप के देश सेवन परसेंट खर्च करते हैं, भारत डेढ़ प्रतिशत खर्च करता है, तो लगता है कि भाई वो सिर्फ पाँच गुना ज्यादा खर्च कर रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। यदि प्रति व्यक्ति खर्चा निकाला जाए तो आंकड़ा और भी दूरी और ज्यादा बढ़ जाती है। भारत का प्रति व्यक्ति इलाज पे खर्च भारत सरकार का ग्यारह सौ रुपए है सालाना। यूरोप के देश प्रति व्यक्ति तीन लाख खर्च करते हैं, यानी डिफरेंस हो गया three hundred is to one, इतना गैप है प्रति व्यक्ति खर्चों में। तो जब भारत सरकार अस्पतालों पर नहीं के बराबर, स्वास्थ्य सुविधाओं पर नहीं के बराबर खर्च करती है और दूसरी तरफ प्राइवेट हेल्थ सुविधाओं को पूरी तरह से बढ़ोतरी दी जा रही है, प्रोत्साहन दिया जा रहा है, बल्कि उनको सब्सिडीज दी जा रही हैं कि प्राइवेट अस्पताल खड़े किए जाएँ, उनको सस्ते में जमीन मिलती है, उनको तरह तरह की और फैसिलिटीज मिलती हैं। तो उसके चलते आज हमारे देश में जो कुल इलाज पे खर्चा होता है, लोग जो खर्चा करते हैं और सरकार जो खर्चा करती है, उसमें लोग अपनी जेब से लगभग पैंसठ प्रतिशत खर्चा करते हैं। तो यदि ज्यादातर, क्योंकि आ, सरकारी सुविधाएँ हैं ही नहीं, तो प्राइवेट में जाना पड़ता है, यानी अपनी जेब से खर्चा करना पड़ता है। इसमें भी भारत दुनिया में ज्यादातर देशों से ऊपर है। दुनिया के ज्यादातर देशों में सरकार इलाज का बहुत बड़ा हिस्सा खर्च करती है, प्राइवेट में बहुत कम खर्चा होता है। हमारे देश में प्राइवेट ही मेजोरिटी में है, क्योंकि लोग अपनी जेब से खर्चा करते हैं। सारे लोग अफोर्ड नहीं कर पा कर पाते अस्पतालों में जाना, प्राइवेट हॉस्पिटल्स में, उसके चलते बिना इलाज के मर जाते हैं। और यही कारण है कि भारत में मरने वालों की संख्या इतनी ज्यादा है ऐसी बीमारियों से जिनसे कि जिनका कि इलाज संभव है। उसके अलावा जो diabetes, heart patient, heart attack वगैरह से जो लोग मरते हैं, 60% भारत में डेथ्स इन क्रोनिक डिजीज जिनको बोलते हैं, ये डायबिटीज, एस्थमा, कैंसर वगैरह, इनमें से बहुत सारी बीमारियों से मरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि उनका एक ये इन बीमारियों को मैनेज किया जा सकता है। मैनेज करने के लिए सरकारी अस्पताल होने चाहिए, सही सलाह मिलनी चाहिए वगैरह वगैरह। यहाँ पर ऐसा कुछ होता ही नहीं। जो जिस देश में स्वास्थ्य सुविधाओं का हाल पहले से ही इतना खराब है कि वो सामान्य बीमारियों से नहीं लड़ पा रहा, उस देश में यदि कोरोना वायरस फैलने लगेगा तो आपका हेल्थ सिस्टम उसको टैकल कर ही नहीं सकता। इसलिए पहला कदम ये उठाना चाहिए था लॉकडाउन के साथ ही कि हेल्थ सर्विसेज पे सरकार अपना खर्चा बड़े पैमाने पर बढ़ाए।
उसके साथ ही दूसरा कदम ये उठाना चाहिए था कि यदि आपकी पिछले कई दशकों की पॉलिसीज़ के चलते, विशेषकर नब्बे के बाद जो इन्होंने वैश्वीकरण शुरू किया है, उसके चलते हर चीज़ का जो निजीकरण की शुरुआत की है, उसमें हेल्थ सिस्टम्स भी प्राइवेट हुए हैं तो जब ज़्यादातर बेड्स प्राइवेट सेक्टर में है, जब ज़्यादातर वेंटिलेटर जैसे इक्विपमेंट प्राइवेट सेक्टर में है, एक आंकड़ा है कि 80 परसेंट वेंटिलेटर्स देश में प्राइवेट सेक्टर के पास है, दो तिहाई पलंग प्राइवेट सेक्टर में है, वो सारे अस्पताल बंद करके घर बैठ गए उनके सारे डॉक्टर्स। तो कायदन होना क्या चाहिए था कि वो सारा हॉस्पिटल नेटवर्क टेक ओवर होना चाहिए था, क्योंकि आपके सबसे अच्छे अस्पताल और आपके ज़्यादातर डॉक्टर्स प्राइवेट सेक्टर में है, तो उन सबको आप जब कहते हैं कि भाई युद्ध है, कोरोना वायरस के खिलाफ एक युद्ध करना है, तो युद्ध में एक हाथ पीछे बांधकर थोड़ी संघर्ष किया जाता है, पूरी ताकत लगाई जाती है। पूरी ताकत लग, लगाने का मतलब है कि जो सारी स्वास्थ्य सुविधाएँ देश में उपलब्ध हैं, सबको इस संघर्ष में झोंकना चाहिए, पूरा हॉस्पिटल नेटवर्क को काम में लाना चाहिए। इन्होंने ऐसा किया ही नहीं। अच्छा, ये कोई अजूबी बात नहीं है। स्पेन जैसे देश ने, आयरलैंड ने, न्यूजीलैंड ने यही किया। वहाँ पे जो लिमिटेड प्राइवेट सेक्टर है वो सारा इन्होंने टेक ओवर किया कि सारी स्वास्थ्य सुविधाएँ काम में लाई जाएँ इस बीमारी से लड़ने के लिए। इन्होंने ऐसा किया ही नहीं। यहाँ तक कि टेस्टिंग भी प्राइवेट सेक्टर में अलाउ रखी और उसका शुरू के महीने डेढ़ महीने साढ़े चार हज़ार रुपए प्रति टेस्ट। तो पाँच लोगों का परिवार होगा, उसमें से एक को यदि सस्पेक्टेड है तो पूरे परिवार को टेस्ट करना पड़ेगा, तो वो कहाँ से बाईस हज़ार रुपए देगा टेस्टिंग के लिए? तो वो हो ही नहीं सकता। और पब्लिक सेक्टर में टेस्टिंग सुविधाएँ इतनी कम थी कि पांच पांच छह छह दिन में रिपोर्ट आ रही थी। तो यदि क्या हमारे देश के पास पूरी स्वास्थ्य सुविधाओं को टेक ओवर करके सरकार अपना स्वास्थ्य सुविधाओं पे खर्चा डबल या ट्रिपल कर दे, क्या इस देश के पास पैसे नहीं है? पैसे हैं। डेढ़ प्रतिशत जो स्वास्थ्य सेवाओं पे खर्चा है उसको यदि डबल करना हो, यानी थ्री परसेंट पे लाना हो, तो इसका मतलब है कि सरकार को लगभग साढ़े तीन लाख करोड़ रुपए खर्च करने पड़ेंगे एक्स्ट्रा। अभी फ़िलहाल खर्चा कुछ 3.4 लाख करोड़ है, डबल करना हो तो और 3.4 लाख करोड़ लगेगा। ये कोई बहुत बड़ी रकम नहीं है। भारत सरकार हर साल अमीरों को जो टैक्स कंसेशंस देती है वो लगभग छह लाख करोड़ है सालाना। भारत सरकार जो अमीरों को लोन माफी देती है, उन्होंने जो बैंकों से लोन लिए हैं और वो जो लोन राइट ऑफ किए जा रहे हैं, उसका आंकड़ा भी सालाना दो तीन लाख करोड़ है। इसमें कई प्रकार के लोन है। एक डिक्लेयर्ड लोन राइट ऑफ़ होता है, एक रिस्ट्रक्चरिंग वगैरह के नाम पे होता है। यदि वो सारा जो ये तरह तरह से गोलमाल करके पूंजीपतियों के बैंक लोन्स माफ़ कर रहे हैं, वो फिगर करीब दो से तीन लाख करोड़ सालाना आता है। इसके अलावा मतलब और तमाम प्रकारों से अमीरों को कंसेशंस दिए जा रहे हैं, जैसे आप आ, सारे जो आ, आ, ये खनिज खनिज पदार्थ हैं, यानी मिनरल्स जो हैं, जैसे कोयला है, कच्चा लोहा है, ये सारा प्राइवेट करते चले जा रहे हैं, जबकि यदि वो सारा पब्लिक सेक्टर में होता तो सारा पैसा सरकार के पास आता। अब वो सारा प्राइवेट उसको देश की संपदा को बेचकर कमाएगा, सरकार को थोड़ी सी रॉयल्टी मिलेगी। यदि सरकार सीरियस हो तो हमने एक पिटिशन फ्लोट किया था कि यदि सरकार इस देश के जो सबसे अमीर लोग हैं, जिनके पास इस देश में अमीरों की संख्या कम नहीं है, भारत में अरबपतियों की संख्या दुनिया में तीसरे नंबर पर है, लेकिन सरकार उन पर टैक्स बहुत कम लगाती है और इसीलिए सरकार की ज़्यादातर टैक्स आमदनी आम जनता से आती है, जिसको इनडायरेक्ट टैक्सेस बोलते हैं। सत्तर परसेंट इस देश में टैक्सेस इनडायरेक्ट टैक्सेस से आते हैं, सिर्फ़ तीस परसेंट डायरेक्ट टैक्सेस से आते हैं। दुनिया के ज़्यादातर देशों में इसका रेशो ठीक उल्टा है। डायरेक्ट टैक्सेस यानी जो अमीरों से टैक्सेस आते हैं वो सिक्सटी सेवेंटी परसेंट है। जनता से टैक्सेस यानी सारे लोगों से जो टैक्सेस इकट्ठा किए जाते हैं, जिसको इनडायरेक्ट टैक्सेस बोलते हैं, वो सिर्फ़ ज़्यादातर देशों में थर्टी टू फोर्टी परसेंट है। हमारे यहाँ पर ठीक उल्टा है, अमीरों पर टैक्स लगाते ही नहीं, इसीलिए जीएसटी पर इतना ज़ोर है क्योंकि वो इनडायरेक्ट टैक्स है। तो हमने एक पिटिशन फ्लोट किया कि यदि इस देश के अमीरों पर जो ऊपर के वन परसेंट लोग हैं, सरकार उन पर सिर्फ़ दो परसेंट संपत्ति कर लगाए तो भारत सरकार लगभग साढ़े नौ लाख करोड़ की आमदनी कर सकती है सालाना। अच्छा, जो अरबपति हैं, जिनके पास इतनी संपत्ति है, जो नहीं के बराबर टैक्सेस देते हैं, जब आप सारे देश से सैक्रिफाइस करने को बोल रहे हैं कि भाई इतना बड़ा संकट आया है, सब सैक्रिफाइस करें, तो अमीरों पर वन परसेंट टैक्स नहीं लगाया जा सकता, लगाया जा सकता है। ये डिमांड तो अब इंटरनेशनल संस्थाएँ ओईसीडी कर रही है कि अमीरों पर वेल्थ टैक्स लगाया जाए इस संकट से संघर्ष करने के लिए, तो हमारे देश में तो आसानी से लगाया जा सकता है। उसके अलावा यदि वारसा कर लगा दे सरकार अमीरों पर, भाई मान लो ये लॉजिक मान लिया जाए कि अमीर अमीर इसलिए है कि बहुत मेहनती है, लेकिन उनके बच्चों ने कौन सी मेहनत की, सारी संपत्ति उनके बच्चों को क्यों मिले? इसीलिए दुनिया के बहुत सारे पूंजीवादी देश अमीरों पर वारसा कर लगाते हैं कि आपकी प्रॉपर्टी बच्चों को इनहेरिट होगी, तो कुछ जगहों पर तो 50 परसेंट वेल्थ टैक्स है कि आधा सरकार लेगी आधा बच्चों को मिलेगा। हमारे यहाँ पर वो टैक्स आई नहीं, बहुत पहले खत्म कर दिया था 1985 के आसपास। तो यदि एक मॉडेस्ट इनहेरिटेंस टैक्स भी लगा ले अमीरों पर, तो सरकार को पांच छह लाख करोड़ रुपए इकट्ठा हो जाएँगे।
उसके अलावा सरकार बोरोइंग्स कर सकती है। ये सारा जो लॉजिक आजकल चल रहा है इकोनॉमिक्स में कि बोरोइंग नहीं होनी चाहिए और फ़िस्कल डेफिसिट कम से कम होना चाहिए, ये सारी बकवास है। ये सारा विश्व बैंक आईएमएफ द्वारा इम्पोज की गई इकोनॉमिक पॉलिसी है उनके फ़ायदे के लिए। अब आज उतना समय नहीं है वो सारा इकोनॉमिक्स का लॉजिक डिस्कस करने के लिए। एलिमेंट्री कीन्स का सिद्धांत है कि गरीब देश अपनी बोरोइंग्स बढ़ाकर इकोनॉमी को मज़बूत कर सकते हैं। तो सरकार यदि ये सारे कदम उठाए तो 20-25 लाख करोड़ रुपए सरकार अपनी आमदनी बढ़ा सकती है। हम कोई अजूबी बात नहीं कर रहे हैं। कोरोना संकट से लड़ने के लिए यूरोप के देशों का जो रिलीफ पैकेज है, वो उनकी जीडीपी का 10 टू 20 परसेंट है और वो सारा बोरोइंग्स बढ़ाकर है। हमारा जो वास्तविक रिलीफ पैकेज है जो सरकार ने घोषित किया, कहने को 20 लाख करोड़ है, असल में उसका अमाउंट मुश्किल से डेढ़ लाख करोड़ है, डेढ़ से दो लाख करोड़, बाकी सारा फर्जी है। आ, मतलब बम बम करना है, उसमें खोखले नारे हैं, एक्चुअल खर्चा कुछ नहीं है। तो सरकार नहीं के बराबर खर्च कर रही है। तो हमारा इतना ही कहना है कि यदि सरकार ये सारे कदम उठाए तो भरपूर पैसे इकट्ठा होंगे और उससे स्वास्थ्य सेवाओं पे खर्चा डबल या ट्रिपल हो सकता है आसानी से। लेकिन कोरोना संकट से लड़ने के लिए सिर्फ़ स्वास्थ्य सेवाओं को मज़बूत करने से काम नहीं चलेगा। कोरोना संकट का को कंट्रोल करने का एक दो और महत्वपूर्ण कदम उठाने। पहला यह है कि एक तो जो हमने बात की कि हॉस्पिटल्स को दुरुस्त किया जाए, डॉक्टर्स वगैरह, नर्सेज वगैरह को सारा इक्विपमेंट दिया जाए, सारे प्राइवेट सेक्टर को टेक ओवर किया जाए, उसको भी इस संघर्ष में उतारा जाए। लेकिन उसके अलावा एक बहुत ज़रूरी कदम यह है कि बड़े पैमाने पर कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग की जाए कि जो भी बीमार व्यक्ति है उसके संपर्कों को क्वारंटाइन किया जाए, उसके संपर्कों को ट्रेस किया जाए, उनको आइडेंटिफाई किया जाए, क्योंकि कोरोना वायरस के बारे में एक महत्वपूर्ण फैक्ट ये है कि हर व्यक्ति सिम्टम्स नहीं दिखाता जिसको वायरस प्रभावित करता है। तो आपके सामने जो व्यक्ति खड़ा है वो स्वस्थ है कि बीमार है ये पता नहीं चलता। तो जो भी व्यक्ति जिसका कोरोना डिटेक्ट हुआ है उसके संपर्कों में वायरस फैलने की संभावना है, तो उसके संपर्कों को या तो क्वारंटाइन करो या टेस्टिंग करो। उतनी टेस्टिंग नहीं कर सकते तो कम से कम क्वारंटाइन करो। अच्छा, यदि क्वारंटाइन करोगे तो उसका आमदनी खत्म हो जाएगी, तो आपको उसको कोई रिलीफ पहुंचाना पड़ेगा। तो उसके लिए यानी आपको पूरे सारी आबादी को कॉन्फिडेंस में लेकर, सारे लोगों को बीमारी समझाकर, उनको इन सारे कदमों का महत्व समझाकर, अच्छा ये कैसे हो सकता है? जितने भी देश के जनसंगठन बने हुए हैं, ट्रेड यूनियंस हैं, किसानों के संगठन हैं, वर्कर्स यूनियंस हैं, और युवाओं के संगठन है, महिलाओं के संगठन है, सबको भरोसे में लेकर आप देश को मोबिलाइज करते हैं कि भाई इस तरह का एक संकट फैल रहा है, सारे लोग उसमें चौकन्ना रहे, जो जिन लोगों में पहले से लीडरशिप की कैपेबिलिटीज हैं, ट्रेड यूनियन लीडर्स हैं, स्टूडेंट लीडर्स हैं, उन सबको भरोसे में ले कि आपके इलाके में बीमारी फैल रही है तो क्या-क्या करना है, कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग कैसे करनी है, क्वारंटाइन कैसे करना है। और ये सब करते हुए फिर वो लोग कहेंगे ना कि हम लोगों को क्वारंटाइन करेंगे तो उनको भोजन पानी उपलब्ध कराना होगा, उनको इसेंशियल आर्थिक मदद देनी होगी, उनको राशन देने होंगे, उसके लिए सरकार को खर्चा पड़ना करना पड़ेगा। तो दूसरा कदम, पहला कदम है स्वास्थ्य सेवाओं को मजबूत किया जाए, दूसरा कदम है कि आम लोगों को भी मोबिलाइज किया जाए इस बीमारी से संघर्ष करने के लिए, सारे बीमार लोगों को आइडेंटिफाई करके उनको उनकी, आ, उनको क्वारंटाइन किया जाए। आ, और तीसरा कदम है कि जब आप लॉकडाउन करते हैं तो बड़े पैमाने पर यदि लोग प्रभावित हैं, इस देश में 90% लोग इनफॉर्मल सेक्टर में काम करते हैं, कामगार हैं, उन सबके रोजगार चले गए, जो फेरी वाले हैं, ऑटो रिक्शा ड्राइवर्स हैं, सब्जी बेचने वाले हैं, ये सारे के सारे ओवरनाइट बेरोजगार हो गए। इन सब की उतनी कमाई तो है नहीं कि लंबे समय तक वो अपने खर्चे चलाएं। तो यही पर कारण है कि देश में बहुत बड़ी आबादी भूखमरी के कगार पे पहुंच गई है। तो जब सरकार ने कोई मदद ही घोषित नहीं की तो सारा माइग्रेंट लेबर अपने गांव की तरफ निकल पड़ा। अब गांव पहुंच गए, वहां पे कोई रोजगार नहीं है, इधर इकोनॉमी ओपन अप कर रहे हैं, तो अब उनमें से कई लोग शहर वापस आना चाहते हैं, क्योंकि करें क्या, गांव में भूखे मरने की स्थिति है। तो यदि स-, इन सारी चीजों को टैकल किया जा सकता है, इसके लिए क्या जरूरी है? इसके लिए जो महत्वपूर्ण रिलीफ पैकेजेस की जरूरत है वो ये है कि सारे लोगों को सरकार कैश ट्रांसफर करे कि भैया कुछ महीनों के लिए हम आपको पैसे देते हैं, आप घर पे रहिए। कैश ट्रांसफर यदि सरकार कैश और राशन मिलाकर यदि सरकार छह सात हजार रुपए हर परिवार को हर महीने दे, तो यदि हम इसका बहुत सिंपल कैलकुलेशन है, देश में 27 करोड़ परिवार हैं, उनमें से 20 करोड़ को भी मदद करनी होगी और आप 20 करोड़ लोगों को सात हजार रुपए महीने का राशन और कैश ट्रांसफर करते हैं तो सरकार का खर्चा आता है 1.4 लाख करोड़ रुपए। उसको तीन महीने के लिए कर दीजिए तो भी साढ़े चार लाख करोड़ रुपए आया। साढ़े चार लाख करोड़ रुपए मैंने आपको अभी जो कैलकुलेशंस बताए, सरकार आसानी से 10 से 20 लाख करोड़ रुपए रेस कर सकती है। ये देश इस मामले में गरीब नहीं है। सरकार अपनी आमदनी चाहे तो इतनी बढ़ा सकती है, सारे लोगों को मदद की जा सकती थी।
ताकि वो उतने डेस्परेट ना हो। और फिर इस परिस्थिति का फ़ायदा उठाकर, ये सही बात है कि संकट में आपको एक वैकल्पिक अर्थव्यवस्था खड़ा करने का मौका मिल जाता है। तो गाँव में कम से कम नरेगा पे खर्चे बड़े पैमाने पर बढ़ाए जा सकते थे। शहरों में एक urban employment scheme, rural employment guarantee scheme की लाइंस पर एक urban employment guarantee scheme launch की जा सकती थी। इन दोनों में कुल मिलाकर सरकार का पाँच छह लाख करोड़ रुपए खर्चा होता। लेकिन इन सारों से जो बेस बनता है इकोनॉमी का, जैसे यदि हम गाँव में नरेगा के ज़रिए बड़े पैमाने पर वाटर कंजर्वेशन और ये सॉइल फर्टिलिटी इंप्रूव करना, इस तरह के तमाम कदम उठाते तो हमारी खेती मज़बूत होती। और जो खेती में संकट है उसके लिए फिर जब गाँव में बड़े पैमाने पर लोग पहुँचे हैं तो लोकलाइज्ड इकोनॉमी को कैसे खड़ा किया जाए, जो गांधी का सपना था लेकिन इस देश ने सोचा नहीं और पूरी खेती का कॉर्पोरेटीकरण किया जा रहा है, उसके बदले हम उन सारी चीज़ों में खर्चा कर सकते थे। तो यदि हम, यदि सरकार चाहती, यदि सरकार के केंद्र में आम गरीब आदमी होता, जो गांधी जी का कहना था कि जो देश का सबसे अंतिम गरीब आदमी है, वो आपकी पॉलिसी मेकिंग के केंद्र में है कि नहीं, यदि हम उस तरह से सोचे होते और और उसके लिए ये सारे खर्चे बढ़ाए होते तो आसानी से एक वैकल्पिक इकोनॉमी भी खड़ी होती, बीमारी भी कंट्रोल में आती और उसके साथ ही लोग आ, मतलब पूरा देश एक नए आधार पे खड़ा भी हो सकता था।
जी नीरज जी। जी।
लेकिन अनफॉर्चुनेटली ऐसा कुछ भी ना करके इन्होंने इकोनॉमी को बिना तैयारी के लॉकडाउन लिफ्ट करने की तैयारी की है, लॉकडाउन खोलते चले जा रहे हैं, जिसका मतलब इतना ही होगा कि आने वाले दिनों में कोई आश्चर्य नहीं होगा कि ये देश कोरोना केसेस के मामले में अमेरिका को भी पार कर जाए।